हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि मेरे पास जब भी जोमेटो का ऑर्डर आता है गोभी फ्राई का बिना प्याज लहसुन के बनाइए, तो मैं कैसे बनाती हूँ वही ट्रिक आज आप मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। गोभी फ्राई सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर गोभी ली है। आपको ऐसे फूल गोभी लेनी है और इसे कट करने का सबसे आसान तरीका ये होता है, इसे आप हाथ से तोड़ लीजिए। इससे क्या होता है, इसमें कोई कीड़ा वगैरह होता है वो भी दिख जाता है और चाकू वगैरह की ज़रूरत नहीं है, फटाफट से भी ये कट हो जाती है। लेकिन थोड़ी अपन मोटी मोटी साइज ही रखेंगे, फ्राई रहेगी, दिखेगी सब्जी में तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। और सारी गोभी को अपन फ्राई कर लेंगे, लेकिन जलाना वगैरह नहीं है, ना ही ज़्यादा फ्राई करेंगे। ऐसे आपको फ्राई करना है, वाइट वाइट सी दिखे। और मैंने मटर लिए हैं, सारे मटर को मैंने छील लिया है। ऐसे आपको ग्रीन पी लेना है। अगर आपके पास सूखे हुए मटर हो तो उन्हें पानी में भिगो दीजिएगा और बॉईल कर लीजिएगा। लेकिन इन्हें भी मैं थोड़ा सा पानी ऐड करके बॉईल करूँगी। ऐसे आपको बॉईल कर लेना है, थोड़ा सा नमक ऐड करके। गोभी फ्राई हो चुकी है, मटर अपने बॉईल हो चुके हैं। अब मैंने यहाँ पर लिए हैं टमाटर। लाल लाल आपको टमाटर लेने हैं। लाल टमाटर क्या होते हैं, बिल्कुल भी खट्टे नहीं होते हैं। सलाद वाले टमाटर पॉसिबल हो तो आप सलाद वाले टमाटर लीजिएगा। इससे क्या है, इनमें पानी भी कम रहेगा और ग्रेवी अच्छी और टेस्टी बनेगी। और इन्हें ऐसे कट करके मिक्सी के जार में ऐड करते जाएंगे। हरी मिर्च लेना है, अगर आपके पास हरी मिर्च ना हो तो आप लाल मिर्च भी ले सकते हो। और इन्हें मिक्सी के जार में ऐड करेंगे। अदरक का छोटा सा टुकड़ा और टमाटर और ये अदरक हरी मिर्च का अपन पेस्ट बना लेंगे। ऐसे आपको मिक्सी के जार में ग्राइंड करके पेस्ट बना लेना है, दोनों का अलग-अलग है। और जिस ऑयल से अपन गोभी फ्राई कर रहे हैं वो ऑयल ही अपन लेंगे। पाँच छः चम्मच मैं यहाँ पर ऑयल की ऐड कर रही हूँ। ये पहले से गर्म है तो अपन को गर्म करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी इसे। गरम गरम तेल में ही जीरा ऐड करेंगे। तेज़ पत्ते हो आपके पास तो तेज़ पत्ते, और जो अपन ने हरी मिर्च का ये पेस्ट बनाया है ना वो इसमें ऐड करेंगे। हरी मिर्च और अदरक के पेस्ट को अपन पका लेंगे। ना प्याज की ज़रूरत पड़ी और ना लहसुन का तड़का लगाने की अपन को ज़रूरत पड़ी। जब ये सारा पेस्ट पक जाएगा तब अपन ये टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। लाल टमाटर ऐड करने से ये देखिए प्यूरी का कलर कितना ज़्यादा सुंदर आया है। अभी तक ये बनी भी नहीं है और मेरे मुंह में पानी आने लग गया है। और इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे दो चम्मच, क्योंकि क्वांटिटी में यहाँ पर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ इसीलिए। और एक चम्मच अपन ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर। लेकिन आपको ऐसे स्टायर करते रहना है। और इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे।
और मेरे पास फ्रेश कोकोनट था तो मैंने उसे मिक्सी में पीस लिया है। आप इसकी जगह कोकोनट पाउडर भी ले सकते हो, लेकिन दही वगैरह आपको ऐड नहीं करना है। क्रीम की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी से जो अपन ने मसाले ऐड किए हैं ना, धनिया पाउडर और ये कोकोनट पाउडर, इससे ये ग्रेवी बनेगी टेस्टी वाली। लेकिन अगर कुछ ऐसे गांठ सी रह जाए उसे अपन बाहर निकाल देंगे कोकोनट की। स्मूथ सी ग्रेवी बने इसी वजह से। और इस सारी ग्रेवी को अपन पका लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके जो कोकोनट ग्राइंड किया है उसमें मैंने थोड़ा सा पानी लिया है। ग्रेवी अपनी पककर तैयार हो चुकी है, तेल ऊपर आ चुका है और ये देखिए हल्की हल्की इसमें आपको जाली भी दिखने लग गई है। बॉईल किया है जो मटर अपन ने, वो सारे मटर इसमें अब अपन ऐड करेंगे और इन सभी को मिला लेने के बाद इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे। कुछ भी ऐड नहीं करोगे आप, कसूरी मेथी का फ्लेवर ऐड करोगे ना तो मज़ा आ जाएगा, आप अंगुलियाँ चाटने पर मजबूर हो जाएंगे। ग्रेवी हल्की सी गाढ़ी कंटेंसी की मुझे लग रही है तो इसमें अपन पानी ऐड करेंगे। एक दो गिलास आपको पानी ऐड कर लेना है। टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक ऐड करेंगे अब सबसे लास्ट में। ये देखिए अपनी ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी है और ये फ्राई की हुई गोभी ऐड करेंगे। गोभी को मिला देने के बाद गैस को ज़्यादा देर ऑन नहीं रखेंगे। जैसे ही अपनी गोभी मिक्स होगी अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे। आप यकीन नहीं करेंगे, अंगुलियां चाटने पर आप मजबूर हो जाएंगे। बिना प्याज लहसुन क्रीम के ये मैंने बनाई है टेस्टी सी गोभी मटर की सब्जी। जैसे अपन फास्ट वगैरह करते हैं, कुछ कस्टमर की डिमांड भी रहती है कि उन्हें प्याज लहसुन नहीं खाना है। आप घर में भी ये स्पेशल फेस्टिवल पर ये स्पेशल सब्जी बना सकते हो, कोई गेस्ट आए तब भी बना सकते हो। बिल्कुल मैंने शादी पार्टियों का जो तरीका होता है, हलवाई कैसे बनाते हैं, वो तरीका आपको बताया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।